Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों, आज है आपका 29 अप्रैल और 29 अप्रैल की करंट अफेयर में जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए तो चैनल को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले इस तरह के बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आज हर परीक्षा में, चाहे वो यूपीपीएससी, एसएससी, बैंक, रेलवे, सभी परीक्षाओं में करंट अफेयर के प्रश्नों का महत्व बढ़ गया है और वे अधिक संख्या में पूछे जाते हैं। इसलिए आपके लिए इस चैनल पर डेली करंट अफेयर की रेगुलर वीडियो मिलती है, तो आप इन वीडियोस को देखते रहिए। और अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पर पीडीएफ पर क्लिक करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज की वीडियो का आपका पहला प्रश्न है, किस प्राइवेट कंपनी ने दिल्ली के लाल किले हेतु एडॉप्ट ए हेरिटेज योजना के तहत समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो Dalmia Bharat limited, Dalmia Bharat limited company ने दिल्ली के लाल किले हेतु एडॉप्ट ए हेरिटेज योजना के तहत समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि इसी कंपनी ने गांधी कोटा किला जो कि आंध्र प्रदेश में है उसको भी एडॉप्ट करने का फैसला किया है और ये भारत सरकार के साथ इस कंपनी का समझौता हुआ है। तो इस पहल का हिस्सा बनने वाले जो कॉरपोरेट हैं, ये पहले कॉरपोरेट हैं और ये जो दोनों हेरिटेज साइट्स को इन्होंने अडॉप्ट किया है, ये कुल पाँच वर्षों के लिए अडॉप्ट किया गया है। यानी कि पाँच वर्षों तक अब इन दोनों विरासत स्थलों की संचालन की और उनके रखरखाव की जो भी देखभाल है वो डालमिया भारत लिमिटेड करेगी। हालाँकि डालमिया भारत लिमिटेड को इस रखरखाव के बदले वहाँ पर अपना विज्ञापन यानी प्रचार करने की अनुमति मिल जाएगी। तो अब लाल किला जो भी है यहाँ पर ये कंपनी अपने विज्ञापन लगा सकती है। हालाँकि आज जो न्यूज़ चैनल्स थे, टीवी चैनल्स, तो वहाँ पर कुछ अलग तरीके से इसको दिखाया जा रहा था कि लाल किला को बेच दिया गया है या लाल किले को ठेके पर उठा दिया गया है। तो आप कह सकते हैं कि एडॉप्ट ए हेरिटेज योजना के तहत इसको पाँच साल के लिए दिया गया है डालमिया भारत लिमिटेड कंपनी को, जो कि पूरे जो है इसका रख रखाव संचालन करेगी और इसके बदले वो अपना वहाँ पर विज्ञापन लगा सकती है। ठीक है, तो ये आप ध्यान रखेंगे, ये आपका 25 करोड़ रुपए में ये साइन एग्रीमेंट हुआ है। तो आपका पहला प्रश्न कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ ने म्यांमार के लिए विशेष दूत के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने म्यांमार के लिए विशेष दूत के रूप में क्रिस्टीन श्रानर बर्गनर को नियुक्त किया है। ठीक है, क्रिस्टीन श्रानर बर्गनर को। मैं आपको बता दूँ कि इनकी ये जो नियुक्ति है वो पहले 2015 से जर्मनी के लिए राजदूत की थी और बाद में भी कई देश के राजदूत भी बने, लेकिन अब जो है क्रिस्टीन श्रानर बर्गनर को म्यांमार के लिए विशेष दूत के रूप में नियुक्त किया गया है। आप जानते हैं कि म्यांमार में रोहिंग्या जो शरणार्थी थे उनका काफ़ी मुद्दा अभी भी प्रासंगिक है, तो उसके लिए काफ़ी मामलों पर विचार करने के लिए इनको भेजा गया है और वहाँ पर नियुक्त किया गया था। ठीक है, और मैं आपको बता दूँ म्यांमार की स्टेट काउंसलर इस समय आंग सान सू की हैं और वहाँ की जो राजधानी है म्यांमार की है वो नाइपिडो, और वहाँ की राष्ट्रपति हाल ही में बनाए गए हैं विन मिंत।
पिछले किसी करंट अफेयर वीडियो में मैंने आपको बताया था कि म्यांमार के हाल ही में राष्ट्रपति बने हैं विन मिंत। तो दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ ने क्रिस्टीन श्रानर बर्गनर को म्यांमार के लिए विशेष दूत के रूप में उनको नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है तीसरा प्रश्न, हरियाणा के स्वास्थ्य कार्यक्रम की ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में कौन बनी है? ठीक है, तो हरियाणा की शूटर, हरियाणा की शूटर गौरी सोरान, ठीक है, निशानेबाज हैं गौरी सुरान, सोरान, ये हरियाणा के स्वास्थ्य कार्यक्रम की ब्रांड एम्बेसडर बनाई गई हैं। तो इसमें क्या है कि वहाँ पर खसरा, रुबेला जैसे जो रोग है उनके टीकाकरण अभियान के शुभारंभ पर वहाँ के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने इसके निर्णय की घोषणा की है कि उनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया जाएगा। तो इस अभियान के तहत क्या है कि 9 महीने और 15 वर्ष तक की आयु के बीच के लगभग 80 लाख, ठीक है, लगभग 80 लाख बच्चों को टीका लगाया जाएगा। और इसके लिए एक 11 चिकित्सा मोबाइल इकाइयों को भी नामांकित किया है हरियाणा सरकार ने। तो हरियाणा सरकार ने हाल ही में स्वास्थ्य कार्यक्रम की ब्रांड एम्बेसडर के रूप में शूटर गौरी सोरान को नियुक्त किया है। आगे आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय महिला मुक्केबाजों ने बैंकॉक में एशियन यूथ चैंपियनशिप में कुल कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो मैं आपको बता दूँ कि हाल ही में भारतीय महिला मुक्केबाजों ने बैंकॉक में एशियन यूथ चैंपियनशिप में कुल तीन स्वर्ण पदक जीते हैं, ठीक है, कुल तीन पदक। तो मैं आपको बता दूँ कि वहाँ पे नीतू घघांस ने जीता है स्वर्ण पदक, मनीषा ने जीता है और ललिता ने जीता है। नीतू ने अपना स्वर्ण पदक 48 किलोग्राम वर्ग में जीता है, ठीक है, और मनीषा ने अपना स्वर्ण पदक चौंसठ किलोग्राम वर्ग में जीता है और ललिता ने अपना स्वर्ण पदक उनहत्तर किलोग्राम वर्ग में जीता है। और इन सभी ने ये स्वर्ण पदक जीते हैं। और ये, ये आप अर्जेंटीना में अक्टूबर में होने वाले युवा ओलंपिक के लिए उन्होंने क्वालिफाई कर लिया है, ठीक है। तो हाल ही में भारतीय महिला मुक्केबाजों ने बैंकॉक में एशियन यूथ चैंपियनशिप में तीन स्वर्ण पदक जीत लिए हैं, जिससे कि वो अब युवा ओलंपिक के लिए क्वालिफाइड हो गए हैं, ठीक है। तो आपका चौथा प्रश्न कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, वर्ष 2018 का मार्था फेरेल पुरस्कार किसने जीता है? मार्था फेरेल पुरस्कार, तो दोस्तों नादिया सफ़ी, नादिया सफ़ी को मार्था फेरेल पुरस्कार 2018 मिलेगा। मैं आपको बता दूँ कि ये श्रीनगर की वीडियो रिपोर्टर हैं नादिया सफ़ी। इन्होंने महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए, उत्कृष्टता के लिए उन्हें 2018 का मार्था फेरेल पुरस्कार मिला है और इसके तहत उन्हें एक दशमलव पाँच जीरो लाख रुपए मिलेंगे इस पुरस्कार के फलस्वरूप। और मैं आपको बता दूँ कि इस पुरस्कार को लैंगिक समानता और महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए कार्य करने वाली कार्यकर्ता डॉक्टर मार्था फेरेल की याद में ही इस पुरस्कार की स्थापना की गई थी, जिनकी वर्ष 2015 में आतंकवादी हमले में मौत हो गई थी, ठीक है। तो वर्ष 2018 में मार्था फेरेल पुरस्कार नादिया सफ़ी ने जीता है। अगला प्रश्न आपका है, सरकार ने किस प्रकार के सभी क्षेत्रों को प्लास्टिक मुक्त क्षेत्र घोषित कर दिया है?
तो इसका आंसर है, सरकार ने सभी संरक्षित क्षेत्रों को प्लास्टिक मुक्त घोषित कर दिया है। तो मैं आपको बता दूँ कि पर्यावरण मंत्रालय ने देश भर के सभी संरक्षित क्षेत्रों में प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगा दिया है और उन्हें प्लास्टिक मुक्त क्षेत्र घोषित कर दिया है। ठीक है, ये जो निर्णय है वो पाँच जून को जो विश्व पर्यावरण दिवस आयोजित किया जाएगा उससे पहले लिया गया है। और मैं आपको बता दूँ कि बंगाल और ओडिशा के जो संरक्षित क्षेत्र हैं वो पहले ही प्लास्टिक मुक्त क्षेत्र घोषित किए जा चुके हैं और अब भारत सरकार ने पूरे देश के सभी संरक्षित क्षेत्रों को प्लास्टिक मुक्त क्षेत्र घोषित कर दिया है। तो इस वीडियो का आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवां प्रश्न, पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की तेईसवीं बैठक की अध्यक्षता हाल ही में किसने की है? तो पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की तेईसवीं बैठक की अध्यक्षता भारत के गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने की है। ठीक है, तो मैं आपको बता दूँ कि केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने गांधीनगर, जो कि गुजरात में है, वहाँ पर पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की तेईसवीं बैठक की अध्यक्षता की है। और पहले इससे भी तीन या इससे वर्षों के अधिक के दौरान पश्चिमी क्षेत्रीय विकास की जो परिषद है वो दो बार आयोजित की जा चुकी है। तो मैं आपको बता दूँ, ये जो बैठक है वो उन्नीस सौ छप्पन के तहत क्षेत्रीय परिषद की जब स्थापना की गई थी तब से किया जा रहा है। तो पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की तेईसवीं बैठक की अध्यक्षता हाल ही में राजनाथ सिंह ने की है। दोस्तों, इस वीडियो का नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल के छात्रों के लिए शुरू की गई दीनदयाल उपाध्याय छात्रवृत्ति के तहत कितनी धनराशि की सहायता मिलेगी? तो दोस्तों, भारतीय मूल के छात्रों के लिए शुरू की गई दीनदयाल उपाध्याय छात्रवृत्ति के तहत कुल पच्चीस हजार रुपए की आर्थिक सहायता मिलेगी। मैं आपको बता दूँ, केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री स्मृति ईरानी ने इस योजना का शुभारंभ सत्ताईस अप्रैल को किया है। तो भारतीय मूल के जो छात्र हैं जो भारत में ही पढ़ने के लिए आएंगे, तो भारतीय मूल के छात्रों के लिए शुरू की गई दीनदयाल उपाध्याय छात्रवृत्ति के तहत कुल पच्चीस हजार रुपए की आर्थिक सहायता मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, कौन से दो देश ऐतिहासिक शिखर सम्मेलन में परमाणु मुक्त होने पर सहमत हो गए हैं? यानी कि अब न्यूक्लियर एनर्जी पर अब बहुत ही कम काम करेंगे, यानी कि काम करेंगे ही नहीं, ऐसा कह सकते हैं। तो उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया देश ऐतिहासिक शिखर सम्मेलन में परमाणु मुक्त होने पर सहमत हो गए हैं। तो जैसा कि आप बता, मैंने आपको बताया था कि इससे पहले शीतकालीन ओलंपिक हुए हैं जो कि दक्षिण कोरिया देश में हुई थी, तो वहाँ पर दोनों देशों का संयुक्त रूप से ध्वज भी फहराया गया था। तो इस कदम में दोनों देश पास भी आए हैं। तो उन्होंने पूरे घटनाक्रम में उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया दोनों देश एक दूसरे के साथ परमाणु मुक्त होने पर सहमत हो गए, यानी अब कोई भी न्यूक्लियर प्रोजेक्ट आगे लॉन्च नहीं करेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है आपका, रक्षा अधिग्रहण परिषद यानी कि डीएसी ने कितने करोड़ की पूंजी अधिग्रहण के प्रस्तावों को मंजूरी दे दी है? तो रक्षा अधिग्रहण परिषद डीएसी ने तीन हज़ार छः सौ सतासी करोड़ रुपए के अधिग्रहण के प्रस्तावों को मंजूरी दे दी है। मैं आपको बता दूं कि वर्तमान में भारत की जो रक्षा मंत्री है निर्मला सीतारमण, उनकी अध्यक्षता में बैठक ने ये प्रस्ताव लिया है। ठीक है, और इसमें 524 करोड़ रुपए की लागत से तो डीआरडीओ की डिजाइन और विकसित सिस्टम, मिसाइल सिस्टम को भी ठीक किया जाएगा और बाकी के रुपए रक्षा क्षेत्र में व्यय किए जाएंगे। मैं आपको बता दूं कि ये जो रक्षा क्षेत्र का पूरा सिस्टम है इसमें ये पूरी रुपए खर्च किए जाएंगे। और वर्तमान में भारतीय नौसेना के वर्तमान में जो एडमिरल हैं वो सुनील लांबा हैं और जनरल बिपिन रावत भारतीय सेना के अध्यक्ष हैं और air chief marshal Birender Singh Dhanoa भारतीय वायुसेना के स्टाफ के वर्तमान में प्रमुख हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो चुका है। अब देखते हैं कल की Quiz का उत्तर। तो कल की Quiz का प्रश्न था, हाल ही में विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया गया? तो इसका आंसर है सत्रह अप्रैल। आप सभी ने सही उत्तर दिया। और आज की वीडियो का क्वेश्चन आपका है, हाल ही में दर्पण ऐप को किस मंत्रालय ने शुरू किया? तो आप इसका आंसर जानते हैं तो कमेंट करना ना भूलें। और अंत में बस यही कहूँगा कि आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इसको शेयर करना ना भूलें। और अगर आप पर्यावरण अध्ययन से संबंधित 50 महत्वपूर्ण प्रश्न की वीडियो देखना चाहते हैं तो इसकी एंड स्क्रीन में जाइए और यहाँ पर आपको दिख रही होगी वीडियो उसका, और क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।